Hello dear students, welcome to ATP star Kota. तो कैसी चल रही है आप लोगों की प्रिपरेशन? आपकी प्रिपरेशन को और मजबूत बनाने के लिए आज इस सेशन में लेके आ रहा हूं मैं अंकित जैन आपके लिए Ray Optics. तो देखिएगा, हमने लास्ट सेशन के अंदर जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का वन शॉट वीडियो के अंदर कंप्लीट रिवीजन किया था, आज हम Ray Optics का रिवीजन करने जा रहे हैं। तो देखिए, Ray Optics के अंदर सबसे पहले बात करें अगर अपन, तो Ray Optics के अंदर आपको जो रिवाइज करना है, पहले हम बात करेंगे रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन वाले पार्ट की, एंड then बाकी फिर हम आगे डिस्कशन कंटिन्यू कर रहे होते हैं। तो हम रिफ्लेक्शन की जब बात कर रहे हैं और रिफ्लेक्शन की बात कर रहे होते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें रियल ऑब्जेक्ट और रियल इमेज या वर्चुअल ऑब्जेक्ट और वर्चुअल इमेज की बात कैसे कर रहे होते हैं। तो आपको सिंपल सा एक फंडा ध्यान रखना है स्टूडेंट्स, क्या कि अगर आपकी एक्चुअल में लाइट मीट कर रही है बिफोर रिफ्लेक्शन या आफ्टर रिफ्लेक्शन, तो उसे रियल बोला जाएगा, और अगर वो मिलती हुई अपीयर हो रही है तो उस कंडीशन में वो वर्चुअल कहलाता है। ठीक है, वो चाहे बिफोर हो चाहे आफ्टर की बात कर रहे हो। तो देखो, यहाँ पर लाइट आ रही थी आपकी, वो जब लाइट आ रही है तो बिफोर रिफ्लेक्शन वो एक पॉइंट पर मिल रही थी, इसलिए वहां पर हमारा क्या बना, वर्चुअल ऑब्जेक्ट। मिलती हुई अपीयर हो रही है बिफोर रिफ्लेक्शन, और आफ्टर रिफ्लेक्शन वो किसी पॉइंट पर जाकर मिल रही है, तो हमने उसको क्या बोला, वो अगर मिलती हुई देखो एक्चुअल में मिल रही है तो इसलिए रियल होगा, और वो भी क्या है सर हमारा वर्चुअल, सॉरी ये आपके पास आ गया तो रियल इमेज। तो इमेज क्यों बोला, आफ्टर रिफ्लेक्शन हमें यहाँ पर मिल रही है। सेम ऐसे बात करते हैं बेटा क्या कि यहाँ पर आपके पास लाइट क्या है, किसी पॉइंट से निकलना स्टार्ट होती है, तो बिफोर रिफ्लेक्शन क्या है, किसी पॉइंट पर मिल रही थी, इसलिए रियल ऑब्जेक्ट हुआ, और आफ्टर that reflection जैसे यहाँ आई, यहाँ से रिफ्लेक्शन हुआ, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन आप देखेंगे क्या, इसको जब पीछे की तरफ मिलाते हैं तो एक पॉइंट पर मिलती हुई अपीयर हो रही है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, वर्चुअल इमेज। बात समझ में आ गई? तो आपको रियल ऑब्जेक्ट और रियल इमेज का और वर्चुअल ऑब्जेक्ट और वर्चुअल इमेज का इस तरह से ध्यान रखना होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं सेशन में। देखो सेम आपके लिए कोई भी आपको चाहे मिरर दिया जाए चाहे लेंस दिया जाए, कंसेप्ट सेम अप्लाई करना होता है। लाइट्स रियल में मिल रही है तो आ, मिलती हुई अगर एक्चुअल में मिल रही है तो रियल, अदरवाइज अगर मिलती हुई अपीयर हो रही है तो वर्चुअल। चलो ये सब सब डिफरेंट डिफरेंट केस दिए गए हैं आपको यहाँ पर। आगे देखते हैं बेटा law of reflection. Law of reflection के अंदर सिंपल सा क्या है कि जब भी लाइट किसी सरफेस पर इंसिडेंट होती है तो वो क्या होती है, सेम डायरेक्शन में सेम मीडियम में वापस रिफ्लेक्ट हो जाती है। ध्यान रखेंगे angle of incidence angle of reflection के बराबर करते हैं सर, ये हमें पता है सभी को। और क्या बात हो सकती है यहाँ पर सर, यहाँ पर ये नॉर्मल इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे सेम प्लेन में होनी चाहिए। ये लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन हम पहले से जानते थे। चलिए इसमें और क्या क्या पॉइंट्स आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो देखो बेटा इसमें एग्जाम में जो पूछे जाते हैं उसमें से पहली बात तो आपसे पूछी जाती है जब लाइट किसी सरफेस पर इंसिडेंट हो रही है तो आफ्टर that reflection जब वो जा रही होगी तो वो अपने पास से कितनी डेविएट होगी।
तो मतलब जो एक्चुअल पाथ था उससे कितनी डेविएट हो गई ये हमें फाइंड करना होता है। तो देखिए जब भी बच्चों आपसे इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो आप क्या करेंगे, आपको पता है अगर ये सीधी जा रही होती तो 180 डिग्री एंगल होता सर, तो ये 180 होता और 180 में से क्या करेंगे सर, ये लाइट जो वापस उसी डायरेक्शन में चली गई तो आई आई और टू आई एंगल हो गया ये पूरा, तो ये एंगल पूरा टू आई है, तो 180 में से क्या कर दो सर, टू आई को माइनस कर दीजिए, ये हमारा डेविएशन एंगल होता है। क्लियर है सभी को? चलिए तो ये था जब प्लेन सरफेस पर लाइट इंसिडेंट हो रही थी। जब आपको दो मिरर क्या दे दिए जाएं, किसी एंगल पर दे दिए जाएं बेटा, तो उस टाइम पर क्या करना होता है, अगर दोनों मिरर एक दूसरे से थीटा एंगल पर हैं तो उन पर जब भी लाइट इंसिडेंट होती है तो उनके बीच में उसका डेविएशन कितना होता है। तो देखो सिंपल सा फंडा याद रखना है आपको, जो आपके पास डेविएशन रहेगा सर वो कितना होता है, 360 माइनस टू थीटा। और, और क्या हो सकता है, एक और आपके सामने बोला जा सकता है deviation is equal to two theta. Sir कौन सा कब अप्लाई करना है, तो सिंपल सा ध्यान रखेंगे, जब भी आपको ये थीटा दिया होगा, ये जो है थीटा आपका दोनों मिरर के बीच का एंगल गिवन होगा M1 और M2 के बीच का। बात समझ में आ गई है। और देखो सिंपल सा आपको ध्यान क्या रखना है कि ये अगर आपकी लाइट मान लीजिए दोनों प्लेन मिरर थे, लाइट आपकी इंसिडेंट हुई और आफ्टर that reflection जा रही है, तो यहाँ पर एंगल दो तरह के होंगे, एक क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज। तो जैसे ये लाइट आ रही थी तो इसका आना इस डायरेक्शन में था और जा इस तरह से रही है ये, तो इस तरह से आपकी लाइट इतनी डेविएट हुई, तो 360 माइनस टू थीटा तो ये हो गया, और इसके ऑपोजिट क्या हो जाएगा बेटा, टू थीटा। तो याद रखें दोनों आंसर करेक्ट होते हैं, जो ऑप्शन में आपको दिया होगा वो करेक्ट होगा। समझ में आ रहा है? तो ये ध्यान रखेंगे जब दो प्लेन मिरर थीटा एंगल पर होते हैं। चलिए नेक्स्ट देखेंगे अपन, इसमें अगर आगे बढ़ते हैं अपन तो देखिएगा बेटा नेक्स्ट में आपको क्वेश्चन पूछा जाता है इस तरह का कि मान लीजिए नंबर ऑफ इमेजेस कितनी बनेगी अगर दो प्लेन मिरर एक दूसरे से किसी एंगल पर होते हैं। तो देखो सिंपल सा ध्यान रखना, जब भी दो मिरर एक दूसरे से किसी एंगल थीटा पर हैं सर, तो सिंपल सा हमें करना होगा सर, इसके लिए एक बेसिक कंसेप्ट होता है कि हम एक 360 बाई थीटा एम निकाल रहे हैं। ये एम क्या बता रहा है आपको, अगर इस एम की वैल्यू आपके पास इवन या ओड आती है या फ्रैक्शनल आती है तो उसके हिसाब से नंबर ऑफ इमेजेस बतानी होती है। तो देखो सिंपल सा ध्यान रखेंगे आप, अगर आपकी जो m की वैल्यू है वो m की वैल्यू आपके पास इनफाइनाइट आ रही है तो नंबर ऑफ इमेजेस कितनी रहेगी, इनफाइनाइट रहेगी। अगर आपकी ये वैल्यू फ्रैक्शन में आ रही है, 1.5 आ रही है या 2.7 आ रही है, इस तरह से कुछ भी आ रही है, तो उसका अंदर कंप्लीट पार्ट आपको लेना होता है और वही आंसर होता है। बात समझ में आ रही है बेटा? चलिए अगर मैं बात करता हूँ बेटा कि ये जो वैल्यू है आपके पास ये इवन नंबर आ रही है या ओड नंबर आ रही है, और इसके अंदर सर दो केस हो सकते हैं हमारे पास कि ये जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है आपने, इस ऑब्जेक्ट की नंबर ऑफ इमेजेस जो बना रहे हैं वो ऑब्जेक्ट सिमेट्रिकल है या नहीं है। जैसे मान लीजिए ये एंगल के एकदम बीच में, इनके एंगल बाइसेक्टर के बीच में रखा है तब तो सिमेट्रिकल होता है, अदरवाइज अनसिमेट्रिकल होता है। तो आप तो सिंपल सा ध्यान रखें सर, हमें कुछ भी दिया जाए मुझे क्या करना है, चाहे इवन हो चाहे ओड हो, हमेशा मेरे को आंसर क्या लिखना है, जो हमारे पास एम आया थ्री सिक्सटी बाई थीटा उसे माइनस वन कर देना है। बस किस किस का ध्यान रखेंगे कि सर ओड के अंदर असिमेट्रिकल कंडीशन हो तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, उस कंडीशन में केवल एम आंसर देंगे, बाकी सब में क्या आएगा एम माइनस वन। इसमें सिमेट्रिकल में क्या आएगा एम माइनस वन। याद रख लेंगे, सिंपल सा कंसेप्ट ध्यान रखना है सर, और क्वेश्चन आसानी से सोल्व हो जाएंगे। तो आपको नंबर ऑफ इमेजेस जब भी पूछी जाए, ये सीधा सा फंडा लगाया और आराम से आपके सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे। तो देखो बच्चों, इसको गलती नहीं करनी है आपको, इसका ध्यान रखते हुए क्वेश्चन को सोल्व करेंगे तो बस ये सिंपल बेसिक फंडा लगाओगे क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें। नेक्स्ट आपको अगर बात करूं बेटा मैं, तो पहले तो इसमें एक और चीज़ देख लेते हैं अपन कि आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इमेज जो है हमारे पास उसकी स्पीड क्या होगी अगर ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है। अभी तक सारी बातें मैं कर रहा हूँ यहाँ पर प्लेन मिरर की बातें कर रहा हूँ। तो देखो प्लेन मिरर के सामने अगर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है जो you speed से मूव कर रहा है तो वो इमेज भी कितने से मूव करेगी, you speed से। जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है सर अभी मिरर रेस्ट में है, अगर मिरर मोशन में आ जाएगा तो क्या करेंगे, तो देखो आपको हो सकता है एग्जाम में अलग अलग कंडीशन दी जाए, आपको सिंपल सा एक फंडा लगाना होता है, velocity of object with respect to mirror बराबर करनी है velocity of image with respect to mirror, मतलब V naught minus V M is equal to V I minus V M. Ray optics के कोई से भी क्वेश्चन आप सोल्व कर रहे हैं, सीधा सा एक है, साइन कन्वेंशन की गलती नहीं करनी है सर। क्या करेंगे, अगर आप ये डायरेक्शन जो ले रहे हैं, जिस डायरेक्शन में आपका ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है उसे पॉजिटिव ले रहे हैं तो पक्का है इसके ऑपोजिट डायरेक्शन क्या हो जाएगी, नेगेटिव। आपको जो भी डाटा दिया गया उसको पुट करते टाइम पे अगर टू मीटर पर सेकंड है तो ये माइनस टू हो जाएगा। मिरर किस डायरेक्शन में मूव कराया जा रहा है, इस डायरेक्शन में या इस डायरेक्शन में, अगर ऑपोजिट मूव कराएंगे तो नेगेटिव और सेम डायरेक्शन में मूव कराएंगे तो पॉजिटिव। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन हमारे सामने आएगा हम आराम से सॉल्व कर सकते हैं। बात समझ में आ गई है, ये फंडा लगाएं, आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। चलिए तो देखो आपको अलग अलग एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल के अंदर क्या था, ये मिरर है वो मूव करा रहे हैं you speed से, ऑब्जेक्ट रेस्ट में है। तो देखो velocity of object zero minus mirror की कितनी दी गई यू और ऑपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए मैंने इसको माइनस you लिखा है। बात समझ में आ रही है, माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, is equal to हमारे पास ऑब्जेक्ट इमेज जो है वो किधर मूव कर रही है, ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो माइनस का टू you. Clear है। और मिरर किधर मूव कर रहा है सर, ये मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो सॉरी इमेज आपकी निकालनी है तो इमेज की निकालने के लिए क्या करेंगे अपन, इमेज की निकालनी है सर तो इसको तो आप वी आई लिख दीजिए और मिरर किधर मूव कर रहा है सर, मिरर इसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो माइनस का यू, और ये इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो वेलोसिटी ऑफ इमेज कितनी आ गई, टू you. तो आपको ये पूछी गई तो आप आराम से निकाल सकते हैं कि कितनी आ गई, टू you. ये डिफरेंट डिफरेंट कैसे है, आपको सिंपल सा फंडा अपनाना है क्या बेटा कि करते टाइम पर सर हमें जो फंडा है velocity object with respect to mirror बराबर करनी है इमेज की विद रिस्पेक्ट टू मिरर। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें नेक्स्ट पार्ट लेते हैं अपन। स्फेरिकल मिरर्स के अंदर आपको क्या क्या चीजें ध्यान रखनी होती है। स्फेरिकल मिरर्स के जब भी क्वेश्चन आएंगे तो आपको अभी मैं बताऊंगा कि मिरर फॉर्मूला क्या होता है, वहां सारा डिस्कशन कर रहे होंगे। बेसिक फंडा ध्यान रखें, स्फेरिकल मिरर दो टाइप के थे आपके पास, कॉन्वेक्स, कॉन्केव और कॉन्वेक्स। अगर आपका कर्व्ड सरफेस जो है रिफ्लेक्टिंग सरफेस वो कर्व्ड है किधर की तरफ, इस डायरेक्शन में, तो ये कहलाता है हमारा कॉन्केव। बात समझ में आ रही है? तो इन्फाइनाइट से जब लाइट आके जिस पॉइंट पर मिलती है वो क्या होता है हमारा फोकस। तो इसका फोकस किधर है, जिधर से लाइट आ रही है। साइन कन्वेंशन का ध्यान रखेंगे आप एग्जाम के अंदर, लाइट जिस डायरेक्शन में से आ रही है तो इस वाले डायरेक्शन को अगर आप आ रही है तो देखो जिस डायरेक्शन में जाती है उसे हम पॉजिटिव ले लेते हैं, तो उसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो इस मिरर के उधर वाला पार्ट पॉजिटिव, इधर वाला नेगेटिव। तो फोकस इधर मिल रहा है हमें, तो इसकी फोकल लेंथ क्या रहेगी, पॉजिटिव। इसकी क्या होगी सर, इसका हमें मिल रहा है पीछे की तरफ वर्चुअल है, तो इसकी फोकल लेंथ रहेगी नेगेटिव। क्लियर है? तो कॉन्वेक्स और कॉन्केव की फोकल लेंथ याद रखेंगे सर, कॉन्केव की प्लस और कॉन्वेक्स की माइनस। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। आपसे मिरर फॉर्मूला, मिरर फॉर्मूले में सिंपल था क्या ध्यान रखना है कि अगर आपको बोला गया एक ऑब्जेक्ट की पोजीशन दी गई है, उसके हिसाब से इमेज की पोजीशन क्या होगी, अगर फोकल लेंथ गिवन है तो सिंपल सा क्या करेंगे आप, आपको जो भी ऑब्जेक्ट दिया गया है उसकी पोजीशन पता होगी। जैसे मान लीजिए ऑब्जेक्ट यहाँ रखा हुआ है तो ये आपको यू दिया गया है और इसके अकॉर्डिंग आपका इसकी फोकल लेंथ गिवन होगी, समझ रहे हैं? तो बताओ अगर इसकी फोकल लेंथ गिवन है तो इमेज कहाँ बन रही है, आपसे इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप सिंपल सा क्या करेंगे सर, हमें एक बेसिक फॉर्मूला लगाना होता है, one upon F is equal to one upon U plus one upon V. बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर जब भी आप साइन कन्वेंशन यूज कर रहे होंगे वही ध्यान रखना है, लाइट जिस डायरेक्शन से आ रही है, जैसे मान लीजिए इस डायरेक्शन में जा रही है तो इसके पीछे वाला पार्ट तो हो जाएगा पॉजिटिव, तो इधर वाला हो जाएगा नेगेटिव। सिंपल सा याद रखने का मैं तो एक ही चीज कहूंगा, लाइट जहां से आ रही है उसे क्या ले लोगे आप, नेगेटिव, बाकी अपना आप क्या हो जाएगा पॉजिटिव। सिंपल सा फंडा है जो हमें ध्यान रखना होता है। आगे बढ़ेंगे बेटा, फोकल लेंथ की हमने बात कर ली है, तो फोकल लेंथ पॉजिटिव नेगेटिव बता दिया मैंने, उसका ध्यान रखेंगे और मिरर फॉर्मूले को सिंपल बेसिक लगाना है। आगे ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन क्या होता है और लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन क्या होगा, इस चीज का हमें ध्यान रखना है। ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन सिंपल सा आपको बोला गया height of image upon height of object. बात ध्यान रखेंगे, height of object, height of image upon height of object. Clear है क्या? चलिए तो देखो सिंपल सा आपके सामने अगर मैं बात करूं यहाँ पर, जैसे मैंने यहाँ पर बनाया ये तो ये ऑब्जेक्ट अगर इस तरह से रखा हुआ है तो ये हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है और इसकी इमेज जो नीचे बन रही होगी वो हाइट ऑफ इमेज होगी। इसका रेशियो क्या होता है सर? ये माइनस वी अपॉन यू के बराबर होता है। क्लियर है? ये हम किसके लिए पढ़ रहे हैं? मिरर के लिए पढ़ रहे हैं। मिरर में sir minus V upon U याद रखना होगा, क्योंकि अगर हाइट ऑब्जेक्ट की पॉजिटिव आ रही है तो इमेज की नेगेटिव में आ रही होगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। ऊपर वाली सारी पॉजिटिव ले रहे हैं तो नीचे क्या लेंगे? नेगेटिव। क्लियर है क्या सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन क्या होता है? अगर मैं बात करूं, मेरा ऑब्जेक्ट ऐसे ना रखकर मेरा ऑब्जेक्ट इसकी एक्सिस पर रखा हुआ होता है इस तरीके से, तो इसकी इमेज कुछ ना कुछ इधर बन रही होती, तो आपसे ऑब्जेक्ट और इमेज की लेंथ हमें पता होती है तो कहलाता है लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन। इसका फॉर्मूला क्या होता है बेटा? इसका फॉर्मूला जो होता है हमारे पास वो minus M upon U square के बराबर होता है। बात समझ में आ रही है? तो अगर सिंपल सी बात करें अपन तो ये फॉर्मूला क्या हो गया बेटा? ये हो जाएगा माइनस का एम वन, एम वन था मतलब जो आपके पास ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन आया था उसका स्क्वायर, तो we by you का होल स्क्वायर। याद रख लेंगे, ये है आपके पास लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन। सर ये एग्जाम में पूछा जाएगा क्या? तो इसी तरह से पूछा जाएगा, ऑब्जेक्ट इस तरह से रखा हुआ है तो लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन कितना होगा। क्लियर है बेटा? आराम से कर लेंगे। सेम ऐसा का ऐसा एरियल मैग्निफिकेशन का भी सेम फॉर्मूला होता है कि अगर आपका ऑब्जेक्ट सामने रखा होगा, उसकी कुछ शेप गिवन होगी, उसका लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन है, उसी के हिसाब से एरियल मैग्निफिकेशन लिखा जाता है, उसका एरिया कितना इमेज का ज्यादा आएगा। बात समझ में आ रही है? ये इमेज है, ये ऑब्जेक्ट है, तो ओके, सेम फॉर्मूला यूज करना है। आगे बढ़ते हैं, ऑप्टिकल पावर। पावर की बात की जाएगी तो पावर फोकल लेंथ की इनवर्स होती है, ये याद रखेंगे। और मिरर के लिए बात कर रहे हैं सर, तो मिरर के लिए क्या होती है? वो माइनस वन वन एफ के बराबर होती है हमारी पावर। याद रख लेंगे बेटा, P equal to minus one upon F. Focal length जो भी आपको पता है, जैसे कॉन्केव मिरर है तो उसकी पॉजिटिव है तो पॉजिटिव में पुट करेंगे, अगर नेगेटिव है तो नेगेटिव में पुट करेंगे। ये जब पुट कर रहे होंगे बेटा तो हमें यहाँ पर जो ये इसकी फोकल लेंथ मिलेगी वो किसमें मिलेगी? डायप्टर में। कब? जब हम इसे फोकल लेंथ को यूज कर रहे होंगे इन मीटर। क्लियर है? मीटर में फोकल लेंथ लिखेंगे जब डायप्टर में आएगी, बाकी कन्वर्ट कर सकते हैं। बात समझ में आ गई है? चलिए आगे आते हैं, वेलोसिटी ऑफ इमेज। सर आपने हमें अभी तो पढ़ाया था वेलोसिटी ऑफ इमेज, तो वहां सिंपल मिरर के लिए पढ़ाया था, प्लेन मिरर के लिए। अब बात कर रहे हैं किसकी? स्फेरिकल मिरर के लिए। तो स्फेरिकल मिरर के लिए क्या करोगे सर? हमें वहां तो सिंपल सा था, दोनों की वेलोसिटी का जो था with respect to image mirror बराबर कर दी थी सर। यहाँ क्या करेंगे बेटा, यहाँ पर जब हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो मिरर फॉर्मूले को, तो वहां से हमें मिलती है velocity of image with respect to mirror बराबर माइनस का v बाई you का whole square into velocity of object with respect to mirror. याद रख लेंगे इसे। सर सिंपल है, अभी आपने जो पढ़ाया लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन वो था, उसको मल्टीप्लाई कर दिया किससे, velocity of object with respect to mirror. याद रह जाएगा, सिंपल सा है। सर बाकी हमें गिवन होगा velocity of object with respect to mirror given होगी तो हम पुट कर देंगे, और नहीं भी गिवन है तो ध्यान रखेंगे वी ओ एम क्या होता है, V O minus V M. Sir object की स्पीड गिवन होगी, मिरर जिधर मूव कर रहा होगा उसके हिसाब से उसकी पुट कर देंगे, सोल्व करेंगे, आंसर मिल जाएगा। बहुत सिंपल है, आपको जब भी पूछा जाए स्फेरिकल मिरर के लिए तो ये कंसेप्ट लगाना होता है। आगे देखो, हम बात करेंगे न्यूटन्स फॉर्मूला। न्यूटन्स फॉर्मूला मैं बता दूं आपको बेटा कि ये आपको देखो अभी मैं पढ़ा रहा हूं सारा मिरर का पार्ट, स्फेरिकल मिरर पढ़ रहे हैं, पर स्फेरिकल मिरर के साथ साथ अगर मैं लेंस की बात करूं तो भी जो हमारा न्यूटन फॉर्मूला है same as it is use किया जाता है। तो पहली बात तो याद रखेंगे कि न्यूटन फॉर्मूला आपका चाहे लेंस की बात करें चाहे मिरर की, दोनों में यूज करेंगे। देखिए आपका जो भी लेंस या मिरर गिवन है उससे आपका जो ऑब्जेक्ट रखा होगा उस ऑब्जेक्ट की पोजीशन को यू से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हमसे बोला गया है कि जो भी ऑब्जेक्ट और इमेज हमारे पास बन रही है उसकी डिस्टेंस का मेजरमेंट उसकी फोकस से कर रहे हैं। तो इसका आपका फोकस यहाँ गिवन है बेटा, तो फोकस से आपके ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को एक्स वन बोला है और इसी के हिसाब से आपकी जो इमेज बनी है उस इमेज की पोजीशन फोकस से आपको एक्स टू डिस्टेंस पर दिया है। तो जो भी मेजरमेंट कर रहे हैं उसमें सारा फोकस से कर रहे होंगे। तो एक्स वन एक्स टू का प्रोडक्ट किसके बराबर आता है हमारे पास, एफ स्क्वायर के बराबर। ये एफ क्या है सर, इस फोकस जो हमें लेंस या मिरर गिवन होगा उसकी फोकल लेंथ। याद रखेंगे, सिंपल सा है, न्यूटन फॉर्मूला एग्जाम में दिया जाता है तो ये सारी इसी तरह से यूज किया जाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पार्ट देखेंगे बेटा, हम बात करते हैं रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन की। रिफ्लेक्शन का सारा पार्ट किया अभी, जिसे मैंने सारे बताया आपको स्फेरिकल मिरर। इसमें इमेज फॉर्मेशन की बातें भी आती है बेटा कि स्फेरिकल मिरर के थ्रू इमेज फॉर्मेशन कहाँ होगा, तो बेटा उसकी जो आपने टेबल पड़ी हुई है उसको याद रख सकते हैं। बाकी आपको जो कंसेप्ट बताया गया उससे याद रखेंगे, ठीक है ना। तो उसके अंदर आपको ध्यान रहेगा कि कब ऑब्जेक्ट को रियल इमेज रियल लेनी है या वर्चुअल लेनी है, या लार्ज होगी या स्मॉल होगी, करेक्ट है। अब बात करते हैं बेटा रिफ्रैक्शन की। रिफ्रैक्शन में क्या है, हमें बोला गया refraction through a plane surface. Refraction curved surface से भी होता है और प्लेन सरफेस से भी होता है। हम प्लेन सरफेस से ले रहे हैं कि मान लीजिए मैंने एक प्लेन सरफेस थी, ऊपर का मीडियम अलग था, नीचे का मीडियम अलग है और लाइट इंसिडेंट हो रही है। हमसे बोला गया अगर लाइट इंसिडेंट होती है तो रिफ्रैक्शन का रूल क्या बोलता है कि अगर लाइट एक रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाती है तो सर लाइट अपने एक्चुअल पाथ से क्या होती है, डेविएट हो जाती है। बात समझ में आ रही है ना। आना वाला इंसिडेंट एंगल आई होता है और रिफ्लेक्टेड एंगल क्या होता है, आर होता है। ये किससे? नॉर्मल से देख रहे हैं। यहाँ तक बात समझ में आ गई है आपको। तो ये हमने क्या सीखा है, ये refraction through a curved surface. Same उल्टा कर देंगे, अगर लाइट डेंसर से रेयरर मीडियम में जा रही होगी तो क्या हो जाएगी सर, ये अवे फ्रॉम नॉर्मल हो जाएगी। जैसे डेंसर से रेयरर मीडियम में लाइट जा रही है तो देखो क्या करोगे आप, लाइट जिस पाथ पर जा रही थी उस पर ना जाकर क्या हो जाएगी, उससे थोड़ा अवे चले जाएगी। किससे? नॉर्मल से। और अगर नॉर्मली लाइट इंसिडेंट हो रही है तो नॉर्मली की साथ ही निकल जाएगी। बात समझ में आ गई है। ये रूल्स होते हैं आपके रिफ्लेक्शन के। अब देखो इसमें आपको सबसे मेन क्या ध्यान रखना है सर, सर इसके अंदर आपको इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड एंगल के बीच का रिलेशन ध्यान रखना है, जिसे हम क्या बोलते हैं, Snell's law. Mu one sine i is equal to mu two sine r. क्या करना है आपको, एक सरफेस दी गई है, उस सरफेस पर लाइट इंसिडेंट हो रही है, उसका एंगल गिवन होगा, रिफ्लेक्ट होकर जा रही होगी वो एंगल गिवन होगा, उनके बीच में रिलेशन देखना है। याद रखें आपको जो यहाँ पर है, यहाँ से जब आप सोल्व करते हैं तो आपको क्या मिलेगा, sine i upon sine r is equal to mu two upon mu one. मतलब सर वन म्यू टू जो आपका है refractive index of medium two with respect to one, वो कैसे लिखते हैं हम, इस तरह से लिख रहे हैं। बात समझ में आ रही है। तो ये हमारे पास है mu two upon mu one या N one N two upon N one लिख सकते हैं अपन यहाँ पर। तो mu two upon mu one is equal to V one. Relation कैसे याद रखेंगे सर, हमारे पास जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही होती है तो क्या चीज चेंज नहीं होती है बेटा, उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है। तो सर फ्रीक्वेंसी तो चेंज नहीं करेंगे, और स्पीड क्या है, v is equal to distance जो वेवलेंथ है उसके बराबर लिखेंगे, और टाइम को रिप्रेजेंट करते हैं वन अपॉन टाइम क्या होता है, frequency, sir into F. Frequency change नहीं हो रही है तो सर जैसा स्पीड रिलेशन रखती है वैसा का वैसा कौन रखेगा, वेवलेंथ। तो देखो स्पीड और वेवलेंथ का रिलेशन लिखा हुआ है, याद रख लेंगे ये बेटा। तो याद रखेंगे sine i upon sine r is equal to V one upon V two, first medium में स्पीड लाइट की और सेकंड मीडियम। ओके, आगे बढ़ते हैं बेटा। बहुत सिंपल थी ये पार्ट, जिसमें आपने स्नेल्स लॉ के थ्रू आपको वेवलेंथ पूछी जाए दूसरे मीडियम में निकाल सकते हैं, स्पीड पूछी जाए निकाल सकते हैं, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होगी, है ना। और कलर भी चेंज नहीं होगा। कलर चेंज कब होता है, जब फ्रीक्वेंसी चेंज होती है। आगे बढ़ते हैं, deviation of a ray due to a surface. देखो हम रिफ्लेक्शन करा रहे हैं यहाँ पर, तो लाइट जब आ रही थी तो वो अपने पास से बेंड हो गई थी। तो देखो मैंने अभी हाल आपको बताया जो बेंड होती है उसे हम बोलते हैं डेविएशन, समझ रहे हैं। तो डेविएशन एंगल कैसे निकालेंगे, आपकी लाइट आ रही थी, टोटल एंगल आई बना रही है, तो इधर वाला टोटल एंगल भी कितना है, आई। सर रिफ्लेक्ट होकर जो जा रही थी वो ये वाली लाइट थी, तो ये एंगल था हमारा आर। बात समझ में आ रही है। तो बताओ ये जो डेविएशन एंगल होगा ये क्या होना चाहिए सर, ये टोटल आई में से आर माइनस कर देंगे, इसलिए आई माइनस are.
याद रखेंगे प्लेन सरफेस के लिए पढ़ाया है ये वाला। सर ऐसा कैसा आपने कहाँ पढ़ाया था, अभी आप रिफ्लेक्शन में बताया, वो भी याद रखना है। क्लियर है बेटा? और अगर नहीं है याद है बेटा तो वापस आप वीडियो को देखेंगे, स्टार्टिंग में आपको ये चीज़ मिल जाएगी। और प्लीज़ बेटा आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताते रहें कि आपको कौन सा पार्ट अच्छा लग रहा है और कौन से पार्ट के वीडियोस आप चाहते हैं कि वो आपको रिवाइज कराए जाएँ। ठीक है, तो आप अपने कमेंट बॉक्स में जरूर बताते रहें मुझे कि कौन से नेक्स्ट चैप्टर कौन सा लिया जाए, ताकि उस पर ही मैं आपके लिए वीडियो बनाऊँ। आगे बढ़ते हैं बेटा, refraction through a parallel slab. ये एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, एक स्लैब रखी हुई होगी, उस पर लाइट इंसिडेंट हो रही है, इंसिडेंट एंगल गिवन होगा और बोला जाएगा जब लाइट जाती है तो उसके एक्चुअल पाथ से कितना शिफ्ट हो जाती है, कितना डेविएट हो जाती है। बात समझ आ रही है? उसकी पैरेलल कितनी शिफ्टिंग हो जाती है ये बतानी है आपको। तो बेटा सिंपल सा इसका फॉर्मूला याद रखना है लेटरल शिफ्टिंग का, क्या? Sine I minus R upon cos R into T. T क्या है यहाँ पर, इस स्लैब की थिकनेस दी गई है और आई इंसिडेंट एंगल होगा सर। अगर मीडियम गिवन होगा तो साइन are Snell's law से आर निकाल लेंगे और सोल्व कर लेंगे। वैल्यूज पुट करोगे आपको लेटरल शिफ्टिंग डायरेक्ट मिल जाएगी, याद रखेंगे बेटा। चलिए इसको कंप्लीट करते हैं अपन, क्या स्लैब के थ्रू पैरेलल शिफ्टिंग कितनी हुई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या apparent depth of submerged object. बहुत ज्यादा बच्चों को इसमें दिक्कत आती है, सर हमें पता नहीं लगता है ऑब्जेक्ट पास आएगा दूर जाएगा, कैसे पता लगता है आपको। तो देखो आपको मैं एक सिंपल सा फंडा बता दूं, यहाँ पर क्या करो आप, जब भी इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में आते हैं, पहले तो एक चीज ध्यान रखो, लाइट कौन से मीडियम से कौन से मीडियम में जा रही है। देखो मैं फंडा बता रहा हूँ आपको, जब लाइट आपकी डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाएगी तो ध्यान रखिएगा, जब लाइट डेंसर से रेयरर मीडियम में जा रही होती है तो जो ऑब्जर्व कर रहा है, बाहर वाला पर्सन जो ऑब्जर्व कर रहा है, उस ऑब्जर्वर कहाँ है, रेयरर मीडियम में, तो उसको ऑब्जेक्ट ऊपर दिखाई देगा। तो शिफ्टिंग ऊपर कब होगी सर, जो एक्चुअल हाइट थी उसको किसी पार्ट से डिवाइड कर दिया जाए। तो जो एक्चुअल थी वो ऑब्जेक्ट यहाँ रखा था, इससे लाइट निकली और ये ऐसे गई, इसको पीछे की तरफ बढ़ाया तो इमेज यहाँ पर बन रही है सर हमारी। तो इमेज की पोजीशन एच डैश से सरफेस से, लिक्विड सरफेस से मेजरमेंट कर रहे हैं अपन, तो लिक्विड सरफेस से जो एच डैश आपके पास आएगा वो कितना आएगा सर, जो आपका एच था actual height, real height upon mu, किसका म्यू लिखेंगे सर हम हमारे ऑब्जेक्ट का विद रेस्पेक्ट टू ऑब्जर्वर। समझ गए हैं, ये चीज याद रखेंगे, कभी गलती नहीं होगी। अब मैं कहता हूं बाहर तो एयर थी, अंदर जो वाटर होगा या जो भी लिक्विड रहा होगा उसका म्यू गिवन होगा, तो म्यू तो सीधा सा एच को म्यू से डिवाइड कर दो, तो सर मेरा आंसर कितना आ जाएगा यहाँ के लिए, एच बाई म्यू। इसका उल्टा क्या हो सकता है, ऑब्जेक्ट बाहर है और इमेज जो ऑब्जर्वर है वो अंदर है, तो क्या हो जाएगा म्यू इंटू एच। याद रखेंगे, तो म्यू एच की वैल्यू ज्यादा होगी और एच बाई म्यू की कम होगी, तो ऑब्जेक्ट ऊपर शिफ्ट कब होगा और नीचे कब शिफ्ट होगा आसानी से बता सकते हैं। क्लियर है बेटा? तो ये बात ध्यान रखेंगे, कभी आप गलती नहीं करेंगे इस चीज की। ओके, नेक्स्ट आपसे बोला जाता है बेटा कि अभी मैंने आपको स्लैब का पार्ट पढ़ाया था, स्लैब के अंदर आपने देखा लाइट इंसिडेंट हो रही थी तो अपने एक्चुअल पाथ से कितनी शिफ्ट हुई थी ये हमने निकालना सीखा था। अब देखो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ बेटा आपसे कि आपको जो स्लैब रख रहे हैं हम, वो स्लैब की थिकनेस गिवन हो और उसका मीडियम गिवन हो, तो आपके ऑब्जेक्ट की शिफ्टिंग कितनी होगी एक्चुअल पोजीशन से, ये अगर आपसे पूछा जाए तो देखो क्या करना है आपको। जब भी इस तरह का पूछा जा रहा है, सिंपल सा फंडा बता रहा हूं, अगर आपकी ये स्लैब जो है ये क्या करती है, ऑप्टिकल पाथ जो है वो ऑप्टिकल पाथ चेंज कर देती है। मतलब एक्चुअल से मैं सीधा सा बोलूं तो जैसे बकेट होती है उसका बेस थोड़ा ऊपर दिखाई देता है, वही चीज यहाँ पर होगी, वो ऑब्जेक्ट थोड़ा आगे दिखाई देता है। बात समझ में आ रही है? तो देखो क्या करना है, जो आपकी एक्चुअल थिकनेस थी स्लैब की उसमें से माइनस कर देंगे टी बाई म्यू, क्लियर है? तो ये आपको बताता है lateral shifting, T one minus one by mu. Sir mu क्या है यहाँ पर, जो भी स्लैब आपको दी गई है उसका refractive index with respect to outer medium. Okay, चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। इसमें critical angle and total internal reflection क्या है सर? तो देखो बेटा सिंपल सा बात है कि कोई भी light total internal reflection completely उसका रिफ्लेक्शन हो जाए, मतलब जिस मीडियम से चली थी उसी मीडियम में आ जाए, ये कहलाता है टी I R. तो देखो आप क्या करेंगे, जब ऑब्जेक्ट जिस मीडियम में रखा है उसी मीडियम में लाइट वापस आ जाए, ऐसा जब ही होगा जब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा हो। या डिफरेंट डिफरेंट एंगल पर लाइट निकल रही थी, पर हमने क्या देखा सर, सब लाइट बाहर जा रही थी। एक एंगल ऐसा आया सर जिस एंगल पर जो लाइट थी वो अपने पास से क्या हो गई, इस तरह से बेंड हुई कि वो सेम मीडियम में उसकी सरफेस पर आ गई। तो वो एंगल क्या हुआ, रिफ्लेक्टेड एंगल आर 90 हो गया। तो इस कंडीशन में आपसे पूछा जाए कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंट होगा उसे क्या बोलते हैं, तो उसे बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। तो आपका क्रिटिकल एंगल कितना हो जाएगा, तो सर हमारे पास जो क्रिटिकल एंगल होता है साइन, जिसको आई सी भी बोलते हैं या साइन सी भी बोलते हैं बेटा, ठीक है। तो ये किसके बराबर हो जाएगा आपका, ये हो जाता है आपका वन अपॉन म्यू। ये म्यू क्या है सर, जब आपकी लाइट एक डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाती है जब भी आपको टी I R मिलता है। ये बात अभी हाल मैंने बोली, लाइट डेंसर से रेयरर में जा रही होगी, बात समझ में आ रही है, जब भी तो अवे नॉर्मल होएगी, ठीक है सर। तो ये आपका refractive index of denser medium with respect to rarer medium, याद रख लेंगे, ये रिलेशन याद रखो, सारे क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे। बात समझ में आ रही है? चलिए बाकी सर आपने अभी हमें आर म्यू डी मतलब म्यू का रिलेशन आपने अभी बताया है, तो उन्हीं को यूज करके लैम्डा का रिलेशन भी लिखा जा सकता है और ये रिलेशन बना दिया है आपके सामने। अगर आपको पहले वाला पढ़ाया हुआ पार्ट याद है तो ये भी आसानी से हो जाएगा। तो यहाँ से आपने सीखा क्या कि किस तरह से हम प्लेन सरफेस या प्लेन मिरर और स्फेरिकल मिरर के थ्रू रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन का डिस्कशन, रिफ्लेक्शन का डिस्कशन किया, एंड then उसके बाद प्लेन सरफेस के थ्रू हमने रिफ्लेक्शन का डिस्कशन किया है। तो इस सेशन के अंदर मैं यही पार्ट ले रहा हूँ बेटा। नेक्स्ट पार्ट जो ray optics का पार्ट टू है वो नेक्स्ट वीडियो में लेके आ रहा हूँ मैं आपके लिए। उसके अंदर हम आगे का पार्ट प्रिज्म और कर्व्ड सरफेस के थ्रू रिफ्लेक्शन के बारे में डिस्कशन करेंगे। Thank you.